डियर व्यूअर्स, गजब की इंफॉर्मेशन है। अगर आपका डाटा महीने से पहले ख़त्म हो जाता है तो ये ट्रिक्स ज़रूर अपनाएं। YouTube को इनेबल करें। YouTube को ऑन करने के बाद आपको टॉप राइट कॉर्नर पे थ्री डॉट का साइन है, इसको आपने टच करना है। इसको टच करने पर आपके सामने तीन ऑप्शन आएंगे। सबसे टॉप पर आपको सेटिंग का ऑप्शन है, इसको आपने ऑन करना है। ऑन करने के साथ आपको सेकंड पे डाउनलोड क्वालिटी, इसको आपने ऑन कर लेना है। ऑन करेंगे तो आपके सामने पांच ऑप्शन नज़र आएंगे, ask each time, full HD और उसके बाद है हाई, मीडियम और लो। आपने इसको लो पर रखना है। इससे होता यह है कि इसके पिक्सल्स रेजोल्यूशन कम आती है और इस पे एमबी भी कम खर्च होते हैं जब भी आप कोई चीज़ डाउनलोड करते हैं। इसके अलावा है जी डाउनलोड ओवर वाईफाई ओनली। अगर आप इसको ऑन करते हैं तो कोई भी बच्चा या घर का कोई भी फ़र्द जब भी कोई चीज़ डाउनलोड करेगा तो जब तक वाईफाई नहीं होगा तो आपकी डिवाइस से कोई भी चीज़ डाउनलोड नहीं हो पाएगी। व्यूअर्स, इसके बाद है जी रिकमेंडेड डाउनलोड। अगर आप रिकमेंडेड जो चीज़ें YouTube की तरफ से होती हैं फ़कत उनको डाउनलोड करेंगे तो इसको आपने इनेबल यानी कि ऑन करके रखना है, अदरवाइज़ इसको ऑफ कर सकते हैं। तो इससे भी डेटा सिक्योर रहेगा और कम खर्च रहेगा। डाउनलोड के लिए आप हेल्प लेना चाहते हैं तो आप आर्टिकल रीड कर सकते हैं। और अगर आपके पास व्यूअर स्टोरेज में लाइब्रेरी, YouTube लाइब्रेरी में डाउनलोड में आपकी स्पेस कम पड़ गई है और बाकी आपकी वीडियोस डाउनलोडिंग में नहीं आ रही तो आप इसको डिलीट ऑल कर सकते हैं, जैसा कि आपके सामने है। ये पाँच इशारिया सात जी बी इसकी फ्री स्पेस अभी अवेलेबल है और दो इशारिया सताईस जी बी इसकी यूज़ में है। तो व्यूअर्स, ये स्टोरेज आपको YouTube की तरफ से फ्री ऑफ कॉस्ट मुहैया की जाती है। नेक्स्ट में आ जाते हैं जी data saving. Data saving mode पे आप इसे लगा सकते हैं, अगर इसको ऑफ कर सकते हैं, ऑफ करने का ऑप्शन भी है। तो व्यूअर्स, इसमें ऑफ, ऑफ करने के ऑप्शन में आपको एक चीज़ होती है कि आपका जो रिड्यूसिंग डाटा होता है वो ख़त्म हो जाता है और हाई क्वालिटी में हर चीज़ बैक में आपके डिवाइस में चलती रहती हैं और काफ़ी सारे ऐसे फंक्शन हैं जिन जो डाटा आपका यूज़ करते हैं। खुफिया तरीके से इसको आपने डाटा सेविंग को ऑन कर लेना है। फर्स्ट ऑफ ऑल इसका ये फ़ायदा है कि reduce data video quality, video quality में जो आपका डाटा ज़ाया होता है वो नहीं होगा। उसके बाद जी download video quality जो लो पे होगी सेविंग मोड पे वही हो वीडियो चलेगी डाउनलोडिंग में। और उसके बाद जी Only download over WiFi and unrestricted mobile data. जब वाईफाई ऑन होगा तब आपकी जो मोबाइल की डाउनलोडिंग हो सकेगी। उसके बाद वीडियो अगर आप अपलोड करते हैं तो सिर्फ वाईफाई पे होगी और उसके बाद म्यूटेड प्लेबैक, फीडबैक और काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि फ़कत आपके डाटा पर चलती हैं, वो नहीं चल पाएंगी। अब उनको लगेगा स्टॉप और आपने जाना है बैक। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डाउनलोड, डाउनलोड का ऑप्शन आप पहले समझ चुके हैं और एक्सेसिबिलिटी का बाद में आपको बताएंगे। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, फीडबैक भी ज़रूर दें और सब्सक्राइब करना तो ना भूलिए, क्योंकि हम आपके लिए मेहनत से कंटेंट रेडी करते हैं। बेल को ऑल पर कर दें। Thanks for watching.